हमारी बस निकल गई हमारी बस छूट गई है गाइज ओ माई गॉड हमें छोड के चली गई है बस ओ माई गॉड भागो भागो राजस्तान में यह रोड की हलत देखो वेलकम बैक अगेज डाड़ी पोपट व्लोग में तरसन पोपट बाड मेर से अमडाबाद गुजराट गवर्मेंट की रोडवेस की बस में कडी डूप में नौन एसी सीटिंग बलस्ट में आज हम ट्राविलिंग करने वाले हैं गाइस सीफ 353 रुपीज में हम पाड मेर से अमडाबाद जाएंगे गाइस होटल सुमन पैलेस यह राम जी की गोल के पास रुके हुए है और यहाँ पे देखिए गरम गरम चाई बना रहे है बहिया कैसे हो ट्राविलिंग में कुछ चीज ऐसी होती है जो ट्राविलिंग को और भी खास बना देती है और उनी में से एक है गरमा गरम चाई दोस्तों यह वो चाई है जो सिर्फ स्वाध ही नहीं बलकि सफर के हर लम्हे को यादगार बना देती है जितनी भी बस आती है न यह होटल सुमन पेलेस पर ही रुखती है राम ची की गोल क्योंकि यहां की चाई जो अड्रक और मसाला डालके जो चाई बनाट है भाईया वो बहुत ही फेमस है अंकल आपको यहां की चाई कैसे लगती है बहुत अच्छी लगती है आप हमेशा यहीं बेपी तो और भईया आपको चाई कैसे लगती है ठीक ठीक है भईया आपको चाई कैसे लगती है सुमन होटल की चाई सबसे बेस्ट है चाहे रास्ते के धाबे की चाई हो या किसी छोटे से ठेले की सफर की धकान मिटाने का सबसे अच्छा जरिया है चाई तो अगली बार जब भी आप सफर पर निकले इस चाई की चुशकी लेना न भूले क्योंकि सफर का असली मज़ा तो चाई के कप के साथी है देखिया यह हमारा बस जो कि सुमन होटल के पार्किंग में खड़ा है और यह देखो कितने सारी पानी की बोटल एक साथ ले ली है बहुट ही बढ़िया चाय है गाईस मज़ा आ गया सारी ठकान दूर कर दी हमारी बस की वाह सुपर पांच मिनिट भी नहीं रुकी गाईस बस हमारी चाय भी अरदूरी रह गई है बस में हमें सबसे लास्ट में सीट मिली है कोई पैसेंजर बस में स्मोकिंग कर रहा है जिससे हमें बहुट तकलिप हो रही है सास लेने में साचोर में लंबी लंबी लाइने हैं लगी हुई है ट्राफिक किये देखो कि बहुट ही ट्राफिक है साचोर में पांच किलोमेटर लंबा जाम है साचोर के पास यह रोड की हलट देखो राजस्थान में है रोड की हलट कैसी हो गई है यह देखो गाइस पाँच-पाँच किलो मिटर से भी लंबा ट्राफिक रहता है हम ऐसा यहां साच्चोर में है और लगबक अगर आपके नसीब अच्चे है तो एक घंटे में आप फ्री हो जाओं कि नहीं तो दो घंटा आपको यहां लगी जाएगा ट्राफिक में एक बार फिर ट्राफिक जाम अलगबग आने वाले दो साल तक यहाँ पर ऐसा ही ट्राफिक रहेगा एक तरफ ट्राफिक से परिशान और यह दूसरी तरफ देखे कितना खूब सूरट यहाँ पर यह देखिए सन सेट जो है अपना वो हो रहा है बहुत ही खूब सूरट और यह कहां कहां से ट्राइवर अमरे गाड़ी निकाल रहे है जैसे देसे रोड के कीनारे से निकाल रहे है बस ट्राफिक से परिशान हो गए है रोड दोनों तरफ से चक्ता जाम है गाईस दोनों तरफ से बस्टेंड अभी तक आया नहीं है लेकिन यह इधर ही उतर रहे है पैदल चले जाएंगे तो चल्दी पहुचेंगे यह लोग यह आप कहा जाओगे तो बैठ जाओ ना क्यों खड़े हो त्राफिक से परेशान हो गए हो त्राफिक से परेशान हो गए हो रस्ता भी खड़ा आप भी ठक गए है आप तो बीच में सो गए थे मैंने देखा था अंकल आपका क्या कहना है ट्राफिक से परेशान हो गए है यह देखो वो हमारे बस के पैसेंजर जा रहे है जो बस से भी जादा जल्दी से आगे बढ़ रहे है देखो बस को क्रोस कर लिया है हमारे पैसेंजर ने पैसेंजर निकलना चालू कर दिया वो अंकल देखो हमारी बस में इठे इन पैसेंजर और नीचे उतरने की फिराक में देखो उतर गए जितने भी पैसेंजर पैसेंजर जा रहे है ना वो सारी हमारी बस में से नीचे उतर गए ह और यह देखिए वहां लिखा हुआ है आगे पुलिस जिल्ला साचोर देखिए गाई सत्यम होस्पिटल साचोर के सामने रास्ता अपलॉआ हल्का हल्का ट्राफिक आगे बड़ा है पांच-छे पैसेंजर और बीच में ही उतरना पसंद कर रहे है आगे जाने की वह भी उनकी हिम्मट नहीं है जेसल में रम्डाबाद हाईवे साचोर के पास हो गया है ब्लॉआक पहले इतनी टूटी हुई नहीं थी पहले टो मस्त रोड थी यह वर ब्रिज का काम चल रहे है ना उसके बज़े से पूरी रोड कराब हो गई है अमडाबाद अभी भी 250 किलोमीटर दूर अमडवाद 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 एंबूलन्स एंबूलन्स जा रही है उसको रास्ता मिल जाए तो अच्छा है एंबूलन्स को रास्ता मिलना चाहिए गाइस एंबुलेंस के पिछे पिछे कुछ और लोग भी फाइदा उठा रहा है देखो उसका साड़े साथ बजे हम ठराड बस्तेन पहुंच गए है और सिर्फ पांच मिनिट के लिए रुकी है बस थोड़ा हम वास्रूम जाके आते हैं और वह बस भी डिजल भरवाने जा रही है कुछ खाने की तलास में निकले है अरे भाई कितने होन मारेगा जैस्री राम यहनमान जी का मंदिर ठराड में गाईज हमारी बस निकल गई हमारी बस थूट गई है गाईज ओ माई गौड हमें च्छोड के चली गई है बस ओ माई गौड भागो भागो थो गाय माटा चीकिट पचास रुबे का यह चन्ना का पैकेट लिया है यही हमारा फदर है आज का गाईज हैं फिए यह देखे भाई यो केटी परमार साब हमारे साथ है जो बाड मेर से पालनपूर जा रहे है कैसे हो तो तो निकल गया है कंपनी पहुता एंज्व दगया है ज़दा ही और क्या है यह लोग अपना साही साले से सले को ही वही पुचिए थैं तेके गाइस यहां पर हमारी बस रुखी हुई है और वह जो पार्लर वाले भईया थे उन्हों एक तम फ्री में हमें फोण चार्ज करने दिया हमारी पावर बेंग भी डेड़ हो गई धी और यह हमारी बस जो हमने भागते वाक्ते वकडिये हमदाबाद अभी भी 104 किलोमेट दूर है गाइस अधिया अधाबाद का सुबाज ब्रीज जहां पर हम अभी आधी रात को बस से उत्रे है और ओटो में बेटके हम जा रहे हैं अभी एरपोर्ट अमदाबाद एरपोर्ट 230 रूपिया सुबाज ब्रीज से अमदाबाद एरपोर्ट था अभी डॉमेस्टिक एरपोर्ट यहां सबसे एक किलो मिटर दूर है फाइनली ग्यारा घंटे बाद हम अमदाबाद एरपोर्ट पहुंच गया है गाइस और बैठे बैठे कमर दर्द करने लगी है बुरी तरह से तक गया है आसा रखते है कि वीडियो पसंदा आया है तो लाइक करें चैनल में ने है तो सब्स्क्राइब करें गाइस पानी बढ़िया यह ट्री है गाइस यह देखो बहुत ही गना है और बढ़िया ट्री है फिर पोड़े बचाओ गाइस सारे व्यसन छोड़ दो नो स्मोकिंग नो टो बेगनो आलकोहॉल बाई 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 टेक कैर